नमस्कार, मैं मोहितेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. राजस्थान के कोटा में हुए नवजात बच्चों की मौत का मामला धीरे धीरे ठंडा पड़ रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत गुस्से में हैं और वो गुस्सा इस बात का है कि इस मामले में राजस्थान के कुछ
Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
स्थानीय नेताओं ने अपनी राजनीति चमकाने के लिए षड्यंत्र किया। सीएम गहलोत के मुताबिक राजस्थान में बीती भाजपा सरकार के समय से ही बच्चों की मृत्यु दर में कमी शुरू हो गई थी, जो पहले 1400 थी, अब घटकर 900 बच्चों तक आ गई है। इस पर तो किसी ने बात नहीं की। साथ ही गहलोत ने बच्चों की मौत के मामले को जानबूझकर माहौल बनाना बताया है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का इशारा बीजेपी की आईटी सेल पर रहा है। उन्होंने बीजेपी आईटी सेल पर निशाना साधते हुए कहा कि बच्चे मर रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि बच्चे नहीं मर रहे, बच्चे कब मर रहे हैं। उन्होंने कहा, कुछ स्थानीय नेताओं ने अपनी राजनीति चमकाने के लिए ऐसा किया, क्योंकि हम लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ बोलते हैं, इसीलिए उन्होंने जोधपुर, कोटा, जयपुर में इस तरह के लोग लगा रखे हैं जिन्होंने इस बात का मुद्दा बनाया। इसके साथ ही गहलोत ने कहा कि इस मामले में मीडिया ट्रायल चली और देश में प्रदेश की बदनामी हुई, जो अच्छे संकेत नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर सरकार से कोई गलती होती और मीडिया बात उठाता तो उस पर सरकार कार्रवाई भी करती। उन्होंने बच्चों के मरने पर उनके घर जाने वाले नेताओं पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब कोई शिशु मरता है तो उसकी मां को सबसे ज्यादा दुख होता है। उन्होंने आज तक नहीं सुना कि, कि नवजात शिशु या आठ नौ माह के बच्चे की मौत पर कोई बैठने जाता है। यह केवल दुर्भाग्यपूर्ण राजनीति थी।
शिशु मृत्यु दर, उसको लेके जो मीडिया ट्रायल हुई है, ये भी एक प्रकार से कुछ नेताओं का षड्यंत्र था। ये जानबूझ के ऐसा माहौल बनाया गया, बच्चे मर रहे हैं, बच्चे कोई नहीं मर रहे हैं। ये जो शिशु मृत्यु दर है ये कम होती जा रही है, कम होती जा रही है, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए था, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए था। उसके बजाय कुछ स्थानीय नेताओं ने, उन्होंने अपनी राजनीति चमकाने के लिए, क्योंकि मालूम है मोदी जी के और अमित शाह जी के खिलाफ हम लोग बोलते हैं, तो किसी को जोधपुर से, किसी को कोटा से, किसी को जयपुर से खड़ा कर रखा है। उनका काम यही है, कोई न कोई इश्यू बनाओ, नॉन इश्यू को इश्यू बनाओ और मीडिया को ब्रीफ करो, गुमराह करो। और उसके लिए वो बहुत लंबी ट्रायल चली, पूरे देश के अंदर बदनामी हुई प्रदेश की। मैं समझता हूँ ये अच्छी, अच्छे संकेत नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ, अगर गलती कहीं हुई है और इसी तरह मिले, मीडिया की ड्यूटी बनती है गलतियों को उजागर करे। सरकार की ड्यूटी है कि अपनी गलती को स्वीकार करके कार्रवाई करे, ये मेरा मानना है, मैं इसमें विश्वास, विश्वास करता हूँ। और समझ में नहीं आता है, शिशु मृत्यु दर कम होती जा रही है, फिर इशू बन रहे हैं।
नवजात शिशु मरता है तो उसका पति जो होता है ना, और पत्नी को पत्नी को जो दुख होता है, जिसके कोख से बच्चा जन्मा है, बच नहीं पाया, सबसे ज़्यादा दुख होता है पत्नी को, फिर पति को, फिर परिवार वाले गुमसुम रहते हैं। उसके लिए कोई बैठने जाने की तुक नहीं होता है। हम उनके घरों में बैठने जाएं, कभी नहीं होता है, कभी नहीं होता। मैंने कभी सुना नहीं आज तक कि शिशु मृत्यु दर के अंदर कोई शिशु मर जाए, वो नहीं बच पाया हो, जन्मते ही वो सात मास का होता है, आठ मास का होता है, नौ मास का होता है, वहाँ बैठने जाने कोई तुक नहीं होता है। ये जो राजनीति की गई है वो अनफॉर्चुनेट राजनीति थी। Thank you.
अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें।